Hello friends, welcome to our channel Current Affair Updated. This is Dewashish Awasthi और आज मैं आपके लिए Current Affairs का एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूँ। क्वेश्चन इस तरह एग्जाम में बहुत बार फ्रेम किए जा रहे हैं, that is country in news. बहुत सारी कंट्री ने कुछ ना कुछ इनिशिएटिव्स लिया है पिछले हम सिक्स मंथ में अगर देखें तो उसके रिगार्डिंग याद है क्वेश्चन डायरेक्टली पूछ लेते हैं कि ये इनिशिएटिव लिया है किस कंट्री ने लिया है, और इस तरह क्वेश्चन आप देख रहे हैं आजकल हर एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं और इसके लिए Current Affairs पढ़ना बहुत ज़रूरी है। तो इस Lecture को एंड तक आप देखिएगा, जनवरी से लेकर जुलाई तक की जितनी भी कंट्रीज न्यूज़ में है किसी ना किसी वजह से, वो मैंने यहाँ पर सारी आपको बताई हुई हैं और डायरेक्टली किस तरह क्वेश्चन आते हैं वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। ओके, तो चलिए इस Lecture को स्टार्ट करते हैं। Lecture को एंड तक जरूर देखना अगर आपको मार्क्स स्कोर करने हैं आपके कमिंग एग्जाम्स में। ओके, सबसे पहले देखिए क्वेश्चन सीधा आएगा। कनाडा जो है it became the first country in the world where the warning labels must appear on individual cigarette. मतलब जैसे इंडिविजुअल सिगरेट आप देखते हैं जनरली सिगरेट के जो उसका कवर रहता है वहाँ पर वार्निंग्स लिखी रहती है, बट कनाडा पहली कंट्री बन गई जिसने क्या बोला है, सिगरेट एक इंडिविजुअल सिगरेट में भी वो याद रखिए वार्निंग्स लिखी जाएंगी। तो कितना अच्छा इनिशिएटिव है। ऐसा क्वेश्चन आएगा कि किस कंट्री ने रिसेंटली वर्ल्ड की कंट्री बनी जिसे इंडिविजुअल सिगरेट्स में भी क्या लगाया है, याद रखिएगा वार्निंग्स लगाई है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कनाडा। तो डायरेक्ट क्वेश्चन रहेगा, इस तरह आपको आंसर चूज करना पड़ेगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं Current Affairs में और क्या चीज़ न्यूज़ में है। देखिए अब सीधा क्वेश्चन किस तरह आएगा, ये दो कंट्री हैं, एक है यूएसए ओके और दूसरा है Papua New Guinea. Okay, Papua New Guinea की अगर बात करूं, याद रखिएगा this is very important, Papua New Guinea ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी रिसेंटली हमारे प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर गए थे क्योंकि एक समिट हुई थी फिपिक, याद रखिएगा है ना, आइलैंड्स की जो समिट हुई थी फिपिक समिट, जो थर्ड फिपिक समिट वो यहीं पर हुई थी और प्राइम मिनिस्टर को यहाँ का हाईएस्ट ऑनर भी मिला था। तो वो तो ये कंट्री वैसे भी न्यूज़ में थी। अब देखिए आप यहाँ पर एक सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया गया है between which two country, Papua New Guinea और यूएसए के बीच में। किस लिए? To develop and operate military bases in Papua New Guinea. तो मतलब यूएसए को अपने मिलिट्री बेसेस जो हैं वो यहाँ पर बना सकती है। ऑफकोर्स वो चाइना को काउंटर करने के लिए इन सब कंट्रीज में अपने बेसेस बना रही है। ओके, तो ये याद रखिएगा। तो पूछा सकता है अभी रिसेंटली पापुआ न्यू गिनिया ने किसके साथ सिक्योरिटी पैक्ट साइन किया है, तो करेक्ट आंसर होगा यूएसए। इंडिया मत मार्क कर देना आप, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Next, this is again very important. आपको पता होगा इंटरनेशनल योगा डे कब था, that is twenty first June को। कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए इस बार इंटरनेशनल योगा डे की थीम क्या थी 2023 की, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में मेंशन करिए। अब देखिए योगा डे के दिन ही ओमान पहली ऐसी कंट्री बन गई, फर्स्ट फॉरेन गवर्नमेंट कंट्री बन गई है to promote country through yoga. Yoga के थ्रू अपनी कंट्री को प्रमोट कर रही है। वर्ल्ड की पहली ऐसी कंट्री बन गई, वो कौन सी है, ओमान। तो डायरेक्टली क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कौन सी रिसेंटली ऐसी कंट्री बनी है, तो करेक्ट आंसर क्या बताना आपको, that is Oman. Okay, comment box में आप मुझे बताइए ओमान की कैपिटल क्या है। देखता हूँ कौन कौन लोग ओमान की कैपिटल बता पाते हैं, नहीं भी बता पा रहे हो तो मेरा मानना सर्च करके आप कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा ओमान की कैपिटल। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आते हैं एस्टोनिया की बात करता हूँ। एस्टोनिया एक बड़ी इंपॉर्टेंट कंट्री है। ये became the first Baltic country, पहली बाल्टिक कंट्री बनी है to pass a law to legalise same sex marriage. तो सबसे पहले तो ये पहले देख लें एस्टोनिया है कहाँ पर और ये बाल्टिक कंट्री कौन सी है। देखिए अगर आप यूरोप का मैप देखेंगे तो आपको यहाँ पर बाल्टिक सी दिखेगा, ठीक है। और ये तीन कंट्री जो है वो बाल्टिक कंट्रीज हैं। देख लेते हैं कौन कौन सी, एस्टोनिया जो ऊपर दिख रही है, फिर लाटविया और फिर आप देख रहे होंगे लिथु-, लिथुआनिया। ओके, तो ये तीनों कंट्री जो है ये बाल्टिक कंट्रीज हैं। ओके, ये देख सकते हैं बाल्टिक सी के पास में है ये। और इन तीनों कंट्रीज में जो एस्टोनिया बनी है वो पहली कंट्री बन गई है बाल्टिक कंट्रीज में अगर देखा जाए तो पहली कंट्री बन गई, पहली बाल्टिक कंट्री बनी जिसने सेम सेक्स मैरिज के लिए लॉ पास किया है। तो सीधा क्वेश्चन आ जाएगा कि अभी कौन सी कंट्री बनी है जिसने सेम सेक्स मैरिज के लॉ पास किया है, जो कि एक बाल्टिक नेशन है। ऑप्शंस आपको दे देंगे, करेक्ट आंसर आपको लगाना है Estonia. Okay, so this is important. और बाल्टिक का सी भी आपको पता होना चाहिए कहाँ पर लोकेटेड है। I hope ये आपको क्वेश्चन समझ में आ गया होगा किस तरह क्वेश्चन फ्रेम किया जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। डब्ल्यू एच ओ की बात करता हूँ, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। ओके, उन्होंने सर्टिफिकेट दिया किसको, बेलिज को। बेलिज का है वो भी मैं आपको बताता हूँ, जो कि एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है, उसको मलेरिया फ्री कंट्री का स्टेटस मिल गया है। तो पूछा जाता है रिसेंटली मलेरिया फ्री कंट्री का स्टेटस, अ, सेंट्रल अमेरिका की किस कंट्री को दिया गया है। सबसे पहले आप अमेरिका देखेंगे, आपको मेक्सिको के नीचे जो कंट्रीज दिख रही हैं इनको हम सेंट्रल अमेरिका कहते हैं, ठीक है। और यहीं पर आप देखेंगे बेलिज आपको कंट्री दिख रही होगी, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स में मुझे आप बताइए बेलिज जो कंट्री है वो अटलांटिक ओशन को टच करती है कि पैसिफिक ओशन को टच करती है कि दोनों को टच करती है, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। इसके लिए मैपिंग होना जरूरी इंपॉर्टेंट है, तो मैपिंग जरूर देखिए और बताइए इस बेलिज अटलांटिक ओशन को टच करी है, पैसिफिक ओशन को कि दोनों को, ये आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि ये अब मलेरिया फ्री कंट्री हो गई है, डब्ल्यू एच ओ ने डिक्लेयर किया है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पर्सपेक्टिव से। ओके, आगे बढ़ते हैं। देखिए रिसेंटली वर्ल्ड बैंक का डाटा है, according to recent World Bank data India became the first country in the world, पहली कंट्री बनी है वर्ल्ड की to have annual remittances, remittances जो बाहर से इनकम आ रही है from abroad crossing hundred billion dollar in 2022। Remember, तो पूछा सकता है आपसे कौन सी पहली कंट्री बनी जिसने एनुअल रेमिटेंसेस को क्रॉस कर लिया, कितना हंड्रेड बिलियन डॉलर को क्रॉस कर लिया इन 2022, कौन सी ऐसी कंट्री बनी है? तो करेक्ट आंसर होगा इंडिया। तो ऑप्शंस रहेंगे इंडिया, यूएसए, सऊदी अरेबिया, ऐसे ऑप्शंस दिए जाएंगे और करेक्ट आंसर क्या होगा, India according to World Bank. तो ये भी इंडिया इसलिए न्यूज़ में थी। तो ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में इकोनॉमिक्स में फ्रेम किया जा सकता है। I hope आपको रेमिटेंसेस का मतलब पता होगा, मैंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है अपनी इकोनॉमिक्स की क्लासेस में। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट में आते हैं। वर्ल्ड बैंक ने अप्रूव किया है, क्या अप्रूव किया है? फाइनेंस करेगा कितना, यूएस डॉलर 1.25 बिलियन, ठीक है। किसको फाइनेंस करने वाला है? Under country partnership framework for Bangladesh 2023 से लेकर 2027 तक। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है वर्ल्ड बैंक फाइनेंस करने वाला है 2023 से 2027 किस कंट्री को फाइनेंस करने वाला है अंडर कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क। तो आप लोग जनरली सोचेंगे वर्ल्ड बैंक है, इंडिया को ही कर रहा होगा क्योंकि इंडिया का क्वेश्चन है, इंडिया के एग्जाम दे रहे हैं हम, ऐसा नहीं है। याद रखिए कि इसका करेक्ट आंसर क्या है, that is Bangladesh. Bangladesh दो वजह से न्यूज, दो, दो वजहों से न्यूज़ में भी है। एक तो ये मैंने आपको बता दिया, दूसरा इसलिए भी न्यूज़ में है क्योंकि बांग्लादेश का जो इलेक्शन कमीशन है, याद रखिएगा इलेक्शन कमीशन ऑफ बांग्लादेश, उसने अनाउंस किया है कि अब जो नेक्स्ट जनरल इलेक्शन होंगे कंट्री में वो बैलेट पेपर का यूज करके होंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीधा क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, किस कंट्री ने रिसेंटली बोला है कि वो बैलेट पेपर से इलेक्शन कंडक्ट कराएगी। इंडिया में ये डिबेट चलता रहता है, आपने देखा होगा कि हमारे ईवीएम यूज हो रही है, उस पर बड़ा क्वेश्चन उठाते रहते हैं। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर जो होगा बांग्लादेश के इलेक्शन कमीशन ने बात बोली है। तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है किस कंट्री के इलेक्शन कमीशन ने ये स्टेटमेंट दिया है। तो ये एग्जाम पर्सपेक्टिव का सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। India became the first country, पहली कंट्री बन गई है किसने, to develop a country level mathematical model to estimate prevalence of TB cases. तो टीबी को कैलकुलेट करने के लिए, टीबी को एस्टिमेट करने के लिए इंडिया पहली कंट्री बन गई है to develop model for TB estimation. TB को एस्टिमेट करने के लिए इंडिया पहली कंट्री बन गई, इसने मॉडल निकाला है for the estimation of TB. TB आपको पता होगा इंडिया टीबी मुक्त भारत भी होना चाहता है। कब तक? इंडिया का टारगेट है 2025 तक इंडिया टीबी को इरेडिकेट कर देगा। जबकि एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल में 2030 तक का टारगेट दिया गया है, बट इंडिया के पर्सपेक्टिव से टारगेट आप याद करो 2025 तक। तो पूछा जाता है किस कंट्री ने अभी बनाया है, याद रखिए एस्टिमेशन, मतलब टीबी एस्टिमेशन का मॉडल डेवलप किया है, तो करेक्ट आंसर इंडिया होगा। ये टीबी बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में ट्यूबरक्लोसिस से क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं, घाना की बात करते हैं। I hope आपने अफ्रीका का कॉन्टिनेंट देखा होगा, वहां पर आप देखेंगे इधर साइड आपको घाना दिख जाएगा। अब घाना क्यों न्यूज में है? घाना पहली कंट्री बन गई है to approve the malaria vaccine, जिसका नाम है आर ट्वेंटी वन मैट्रिक्स एम, जो कि डेवलप किया है यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड जो यूके में है, उसको याद रखिएगा अप्रूव करने वाली पहली कंट्री बनी है, वो बनी है घाना। तो घाना ने इसको यूज़ करने के लिए अलाउ कर दिया है। ओके, इसमें इश्यूज भी थे बट घाना ने फाइनली इसको अलाउ कर दिया है। तो ये एग्जाम में न्यूज़ में चली, पूछा जाता है किस कंट्री ने रिसेंटली अलाउ किया, तो करेक्ट आंसर है घाना। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट दिवाली। दिवाली आपका एक हिंदू फेस्टिवल है जो कि इंपॉर्टेंट फेस्टिवल है, है ना, लाइट ऑफ विजडम का फेस्टिवल है। अब इस फेस्टिवल पे हॉलीडे डिक्लेयर किया है किसने, एक यूएस के स्टेट ने। तो पूछा गया कौन से यूएस के स्टेट ने हॉलीडे डिक्लेयर किया है across which state in in Diwali. Okay, तो याद रखिएगा, है ना, that is fin, क्या नाम है इसका, पेंसिल्वेनिया, रिमेंबर। तो पेंसिल्वेनिया जो है स्टेट ऑफ यूएस, उसने डिक्लेयर किया Diwali as a Hindu festival में क्या होगा, छुट्टी होगी, रिमेंबर। सो ये एग्जाम में अगेन पूछा जाता है कौन से स्टेट ने डिक्लेयर किया है, ये भी न्यूज़ में चल रहा है यूएस में। Okay, next this is important, the military of South Korea. देखिए आपको पता हो साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के इश्यूज चलते रहते हैं, ठीक है। So military of South Korea ने अनवील किया है किल वेब। ये पूछा है किल वेब क्या है, वो मैं आपको बताता हूँ। एक किल वेब कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा अनवील किया है, जो कि एक इंपॉर्टेंट इसलिए अनवील किया है क्योंकि न्यूक्लियर टेंशन हो रही थी उसको नेबरिंग कंट्री से, दैट इज नॉर्थ कोरिया से। वही किल वेब है क्या?
वो मैं आपको बता दूं किल वेब क्या है। देखिए किल वेब क्या है, is a multi layered integrated system, जहां पर क्या यूज किया जाता है, साइबर का यूज किया जाता है, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर टेक्निक्स का यूज किया जाता है और ऐसी टेक्निक्स का यूज किया जाता है जिससे आप पहले से ही पता लगा लेते हैं कि कहीं कोई पड़ोसी देश आपका अगर मिसाइल वगैरह फायर करने वाला है तो आपको पहले से ही पता चल जाता है, even before it has been launch. उससे पहले वो लॉन्च करे, उससे पहले आप उसके साइबर से लेके याद रखिएगा इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर, आपको ये सारी चीज़ों पर आप पहले से ही अटैक करके रखते हो। मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का देखिए यहाँ पर कितना यूज़ हो रहा है, ठीक है। अब वॉर सिर्फ लड़ने से नहीं होता, अब देखिए इस सब टेक्निक से होने लगा है। तो ये किल वेब टेक्निक जो है वो साउथ कोरिया ने डेवलप की है, ऑफकोर्स जिससे कैजुअलिटीज़ कम हो और उन्हें पहले से चीज़ें पता चल जाए। तो ये अभी रिसेंटली न्यूज़ में था किल वेब, तो पूछ सकते हैं आपसे। ओके, नेक्स्ट है, ये तो क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, मेरा मानना एग्जाम में जरूर आएगा कि पहली country in the world to bury CO2 imported from abroad, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को बरी करने के लिए याद देखिएगा अब्रॉड से जो मंगवाया जा रहा है, to bury CO2 imported from abroad, कौन सी कंट्री ऐसा काम कर रही है? ये क्वेश्चन आने के चांसेस सबसे ज्यादा है, करेक्ट आंसर है डेनमार्क, रिमेंबर। तो ऐसे क्वेश्चन जब आ जाते हैं ना और एग्जाम में अगर बन गए तो बहुत मजा आ जाता है क्योंकि डायरेक्ट आ रहा है, तो इसलिए एग्जाम देने जा रहे हो इस लेक्चर को जरूर देख लेना। ओके, नेक्स्ट रवांडा की बात करता हूँ। रवांडा है कहाँ पर? अगर आपने अफ्रीका कंट्री देखी होगी, देखिए छोटी सी कंट्री है रवांडा। ओके, रवांडा की कैपिटल, चलो देखता हूँ कौन बता पाता है। रवांडा की कैपिटल आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, बहुत छोटी सी कंट्री है, that is at where, that is at Africa continent. Okay, ये पहली अफ्रीकन कंट्री बनी है to have facility for manufacturing messenger RNA, ठीक है। तो एमआरएनए वैक्सीन बनाने वाली पहली अफ्रीकन कंट्री बनी है, इसका नाम है रवांडा। तो ये आपसे पूछा सकता है रवांडा के बारे में, कौन सी कंट्री पहली अफ्रीकन कंट्री बनी जिसने एमआरएनए वैक्सीन बनाई, तो करेक्ट आंसर है रवांडा। एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट, इंडिया ने साइन किया है किसके साथ? एमओयू साइन किया है कंबोडिया के साथ। कंबोडिया मैं आपको दिखा भी देता हूँ कहाँ पर है, ये आपकी कंबोडिया है। कमेंट बॉक्स में कंबोडिया की कैपिटल जो है वो मुझे बताइए, कंबोडिया है ये। इसके साथ हमने एमओयू साइन किया है किस लिए? कि रीइंट्रोड्यूस करेंगे हम टाइगर्स इन कंबोडिया। तो कंबोडिया में हम टाइगर्स देने वाले हैं। ओके, जिस तरह हमने लेपर्ड्स लिए हैं अफ्रीका से, वैसे हम कंबोडिया को टाइगर्स देंगे इन that country, इसमें वहां पर टाइगर्स रीइंट्रोड्यूस हो सके। तो ये हमने एमओयू किस कंट्री के साथ साइन किया, सीधा आएगा क्वेश्चन, रीइंट्रोडक्शन ऑफ टाइगर्स, तो करेक्ट आंसर होगा कंबोडिया। ओके, नेक्स्ट, अभी रिसेंटली याद रखिएगा बायो एशिया इवेंट 2023 हुआ, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट इवेंट था। 24 फेब से लेकर 26 फेब 2023 में ये इवेंट हैदराबाद तेलंगाना में हो रहा था। ओके, तो पूछा गया उस टाइम पे इंडिया की, इंडिया के साइड से पार्टनर कंट्री कौन थी इस इवेंट के लिए। सो इंडिया के लिए पार्टनर कंट्री थी वो यूनाइटेड किंगडम थी। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा कौन सी पार्टनर कंट्री थी, आपको करेक्ट आंसर लगाना, that is United Kingdom. Okay, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट में आते हैं। यूएसए ने डील किया है फिलीपींस के साथ to give US troop access to 4 bases in that country. तो आप देख रहे हैं अगेन सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से किस तरह पैसिफिक ओशन में, इंडियन ओशन में अपना प्रेजेंस बनाना चाह रही है यूएसए। ओके, और उसने अभी रिसेंटली फिलीपींस के साथ ये डील किया है कि यूएस ट्रूप्स को एक्सेस मिलेगा 4 bases in the फिलीपींस की जो कंट्री, वहाँ पे चार बेसिस पर यूएस ट्रूप्स को एंट्री मिलेगी। ओके, तो ये भी अभी रिसेंटली फिलिप्स के, फिलीपींस के साथ यूएस ने एग्रीमेंट किया है। ओके, नेक्स्ट, पहली कंट्री, इंपॉर्टेंट एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, पहली कंट्री यूरोप की to pass a menstrual paid leave law. Remember this is very important, it's a great initiative by Spain. याद रखिए स्पेन की तरफ से इनिशिएटिव है कि मेंस्ट्रुअल पेड लीव लॉ बना दिया गया, फर्स्ट कंट्री यूरोप पे बन गई है जिसने इस पर लॉ बनाया गया है। It's a great initiative जो वुमेन्स एम्पावरमेंट के पर्सपेक्टिव से जो कि स्वीडन ने किया है। ओके, चलिए आगे, सेकेंड कंट्री आफ्टर चाइना, मतलब चाइना के बाद सेकेंड कंट्री बन गई है इंडिया। किस बात के लिए? To start trade plus one settlement, that is T plus one settlement cycle start किया है स्टॉक मार्केट में। किसने? इंडिया ने। अब आप सोचोगे सही T plus one settlement cycle क्या है? देखिए आप जो स्टॉक मार्केट में रहते हैं, आप वहां पर परचेज करते हैं, सेल करते हैं सिक्योरिटीज को, ओके, और जब आप परचेज या सेल करते हैं तो वो चीज़ आपके डीमैट अकाउंट में नेक्स्ट डे ही शो हो जाएगी, उसे कहते हैं टी प्लस वन, याद रखिए सेटलमेंट। और ये इंडिया ने, इंडिया पहली सेकेंड कंट्री बन गई जिसने इंडिया ने T plus one settlement cycle को अडॉप्ट कर लिया है। इससे ऑफकोर्स इन्वेस्टर्स का भरोसा बढ़ेगा, इन्वेस्टर्स आएंगे भी, उनको भी कॉन्फिडेंस रहेगा, उनका डीमैट अकाउंट में एक दिन के अंदर याद है नेक्स्ट डे ही आपका जो अमाउंट रहेगा वो रिफ्लेक्ट हो जाएगा, ट्रांजैक्शन रिफ्लेक्ट हो जाएगा। That is T plus one. China के बाद इंडिया ने इसको अडॉप्ट कर लिया, तो इंपॉर्टेंट है। ओके, नेक्स्ट, कौन सी ऐसी country, question again very important, exam में क्वेश्चन ये आएगा, ठीक है, कौन सी country, which country launch international information campaign, ठीक है, international information campaign to reduce the number of migrants to the country, मतलब उनकी कंट्री में माइग्रेंट्स ज्यादा ना आए उसके लिए उन्होंने एक कैंपेन लॉन्च किया, that is international information campaign. किस कंट्री ने लॉन्च किया? स्वीडन। याद रखिए स्वीडन ने ही लॉन्च किया है। और स्वीडन अभी मैं बता भी चुका हूं आपको, स्वीडन ने मेंस्ट्रुअल लीव के लिए भी लॉ बनाया हुआ है और उन्होंने अपने माइग्रेंट्स भी उनके कंट्री में ज़्यादा ना आए उसको रेगुलेट कर सके उसके लिए भी याद रखिएगा उन्होंने info, international information campaign launch किया हुआ है। ओके, आगे बढ़ते हैं। आपको पता होगा 2023 में हम हाईएस्ट पॉपुलस कंट्री बन गए हैं, ज़्यादा पॉपुलेशन हो गई कंपेयर टू चाइना। तो पूछा जाता है चाइना को इंडिया ने कब टेक ओवर किया, किस ईयर में? तो करेक्ट आंसर होगा 2023 में हम वर्ल्ड की मोस्ट पॉपुलस कंट्री बन गए हैं by replacing China. Okay, next, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। सुप्रीम कोर्ट, किस कंट्री के सुप्रीम कोर्ट ने कहा, और supreme court of which country has ruled that voting age 18 years was discriminatory, मतलब 18 साल जो वोटिंग एज है वो डिस्क्रिमिनेटरी है और वोटिंग एज होनी चाहिए 16 years, it should be brought down to 16 years. ये किस कंट्री के सुप्रीम कोर्ट ने बोला है? तो करेक्ट आंसर है न्यूजीलैंड के। Remember this is important, New Zealand की कंट्री ने बोला है कि ऐसा करना चाहिए। अगेन मैंने बताया ना, जो एग्जाम में चीजें न्यूज में चल रही वो आ सकती हैं आपके, ठीक है। अब पूछा गया है किस कंट्री ने रिक्वेस्ट किया इंडिया से कि वो ट्रांसलोकेट करे इंडियन बिसन। आप देख सकते हैं इंडियन बिसन है, वो चाह रहे हैं इंडियन बिसन इंडिया को उनको दिया जाए उस कंट्री को फॉर री इंट्रोडक्शन, वो अपनी कंट्री में उसकी पॉपुलेशन बढ़ा सके। जैसे अभी कंबोडिया ने, मैंने आपको बताया वो टाइगर्स मांग रहे हैं, वैसे किस कंट्री ने इंडिया से रिक्वेस्ट किया तो उसका करेक्ट आंसर है श्रीलंका ने। So this is very important, ये क्वेश्चन एग्जाम में जरूर आएगा, किस कंट्री ने रिक्वेस्ट की, करेक्ट आंसर है श्रीलंका। ओके, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, पहली country to make all period products Free of for all. This is a very good initiative. और किस कंट्री ने कर दिखा है? Correct answer Scotland. Okay, तो स्टार लगा रहा हूं मैं आपके सामने, ठीक है। पहली country to make all period products free for all, again a good example of women empowerment and the correct answer is Scotland. Okay, तो ये थी कुछ कंट्रीज जो न्यूज़ में थी अपनी किसी ना किसी वजह से, और इनके चांसेस इस तरह क्वेश्चन एग्जाम में आएंगे, ठीक है। वैसे तो हर कंट्री न्यूज़ में रहती है किसी ना किसी वजह से, बट याद रखिएगा ये कुछ स्पेसिफिक इन्होंने इनिशिएटिव्स लिए इसलिए एग्जाम में आएंगे। और मैंने कवर नहीं किया था कहीं भी, तो मैंने एक अलग टॉपिक बना दिया कंट्री इन न्यूज़। ओके, इनमें से आप देखिएगा दो या तीन क्वेश्चन आपको डायरेक्ट एग्जाम में मिल जाएंगे। ओके, और इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाएं तो आपको डायरेक्ट आंसर बन जाए, it's a great thing. Okay, अगर इससे आपको लेक्चर्स को बेनिफिट हो रहा है, you are getting some good help, और if you want to contribute to our channel तो आप फोन पे, गूगल पे, पेटीएम कर सकते हैं, जो कि एक वॉलंटरली एक्टिविटी है, जो लोग करना चाहते हैं। ये क्यूआर कोड भी लिखा हुआ है, आप कॉन्ट्रीब्यूट कर सकते हैं just for the growth of channel. नहीं भी करोगे कोई दिक्कत नहीं, चैनल को लाइक करो, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वो भी काफ़ी है। बट अगर आप करना चाहते हैं, आपका बेनिफिट हो रहा तो आप कर सकते हैं। ओके, अब मैं अपने नोट्स की बात कर लेता हूँ, हैंड रिटन नोट्स। याद रखिएगा लेक्चर्स के साथ नोट्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, क्योंकि नोट्स बनाने में बहुत टाइम लगता है, कम टाइम पे आपको एग्जाम क्वालिफाई करना है, तो ये आपको याद रखना पड़ेगा, आपको कुछ ना कुछ एडवांटेज लेके चलनी पड़ेगी। अब आप नोट्स बनाओगे तो आपको बहुत टाइम लग जाएगा बनाने में खुद से, तो आप हमसे डायरेक्टली हैंड रिटन नोट्स, याद रखिए खुद से बनाए हुए प्रॉपर हर सब्जेक्ट के नोट्स आप बाय कर सकते हो, ठीक है। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दिखाया मिडाइवल हिस्ट्री का, ठीक है, ऐसे हर नोट्स का सैंपल आप फिजिकल वर्ल्ड, ज्योग्राफी, जितने भी नोट्स हैं, ठीक है, इन सबका सैंपल के लिए आप मुझे व्हाट्सएप करिए। Current Affairs की भी बुकलेट है, आप Current Affairs की बुकलेट में कैसे पढ़ना है, क्या चीज़ें पढ़नी है, सब कुछ हमारे लेक्चर्स में यहाँ पर अवेलेबल होता है, ठीक है। Ancient history again very important, ठीक है, पॉइंट फ्रेम में, डायग्रामेटिकल फ्रेम में सारी चीज़ें अवेलेबल हमारे पास, ठीक है। फिर this is again very important booklet जो अभी हमने लॉन्च की, that is static जीके की, स्टैटिक जीके बुकलेट, ठीक है, सारी चीज़ें स्टैटिक जीके की हमने यहाँ पे अवेलेबल करा रखी हैं, तो आप स्टैटिक जीके की बुकलेट ऑर्डर कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, इकोनॉमिक्स, ठीक है, अभी आपने डिस्कस किया, बहुत से इकोनॉमिक्स टर्म्स भी आते हैं, तो इकोनॉमिक्स भी यहाँ पर आपको क्लियर हो जाएगी। ऑर्डर करने के लिए करना क्या है, करना कुछ नहीं, आपको नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर दिया है, तुरंत उस पर व्हाट्सएप करो। सारी बुकलेट जो 12 बुकलेट्स है ना, साइंस है, इंडियन ज्योग्राफी है, पॉलिटी है, ये सारी बुकलेट्स आप ऑर्डर कर सकते हो, एनवायरनमेंट है, ओके। और इन बुकलेट्स को ऑर्डर करने के लिए आपको मुझे सिर्फ व्हाट्सएप करना है या मेरे एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, वहाँ पर आपको सारे कॉस्ट वगैरह आपको सब मिल जाएंगे। नोट्स एक बार आपके घर तक कुरियर हो गए, उसके बाद आपको पढ़ना बहुत आसान हो जाएगा। थोड़ा बहुत ऑफकोर्स खर्चा आता है, बट याद रखिएगा एग्जाम क्रैक हो जाएगा तो फिर उससे बड़ी बात क्या होगी। तो याद रखिए एग्जाम क्रैक करना हो तो आप हमसे पर्सनल गाइडेंस भी ले सकते हैं। एप्लीकेशन को डाउनलोड करोगे, वहाँ सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं, एक बार कोर्सेज को जाकर विजिट करो, आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से उसको पढ़ाया गया है। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो एक बार ऐप को जरूर विजिट करो, प्री मेन सारी क्लासेस अवेलेबल हैं, किस तरह प्रिपरेशन की जा सकती है, टाइम कितना बचा है आपके पास, मैं आपको कम टाइम पे जल्दी तैयारी करवा सकता हूँ, ये हमारा मेन एजेंडा है। अगर आप इस वे में तैयारी करना चाहते हो जरूर हमसे कॉन्टैक्ट करिए, व्हाट्सएप नंबर हमारा दिया हुआ है, कॉलिंग भी आप कर सकते हैं। वीडियो यहाँ पे कंप्लीट होता है, आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। कोई डाउट करिए वो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, हम आपके कमेंट्स ज़रूर रीड करते हैं। ओके, अगर आपका कोई लेक्चर है जो आप चाह रहे हैं उस पर हम लेक्चर बनाएं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपके कमेंट पढ़ के नेक्स्ट लेक्चर उसी पे बनाएंगे। ओके, सो आई होप आप अपने टॉपिक्स जो आप चाहते हैं आपके कमिंग एग्जाम्स में वो भी आप कमेंट करिए, उस पर भी लेक्चर आपको मिल जाएगा। वीडियो को प्लीज़ जितना हो सके शेयर जरूर करें, इससे मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। So thank you everyone and have a nice day.